हेई गुड मॉर्णिंग एब्रीमन सो सुबह के अभी हुए हैं फाइव ओक्लॉक और आज मैं जा रहा हूं बंदा हिल क्यूंकि मैंने काफी टाइम पहले डिसाइड गया था कि मुझे वहाँ पर जाके समराइज सनराइज देखना है तो इतने टाइम से नहीं देख पाया हूं बट आज आज हम जरूर जाएंगे और दिखाएंगे आपको कि वहां से सनराइज का व्यूव कैसा रहता है तो चलो चलते हैं और करते हैं इंज्वाइए जो हमारा टार्गेट है जहां हमें जाना वो उपर से टॉप है हमारा टार्गेट है झाल झाल तो अभी हम पहुँच गये हैं बन्ला में और आप मेरे पीछे देख सकते हैं सती हो चुक रहा है और अभी चलते हैं एक मंदिर है ऊपर वहांपर की ते हैं इस लिए में बहुत वार बन्ला आया हूं वैट इस मंदिर में कभी नहीं गया ऊंट आज क्या है कि आज यहां मंदिर में पहुंची जाएंगे तो चलो चलते हैं देखते हैं क्या है मंदिर में उपर जब सामने से सनराइज हो रहा हूँ तो और आप ऐसे हिल स्टेशन पर हो तो कुछ अलगी फिलिंग आती है यह देखें विव यहां से सुबागा कि एक्सपेक्टेशन से जादा लंबा रिस्ता है मैंने सोचा निठा कि इतना लंबा रस्ता हुईगा अब यहां पे दो रास्ते हैं यह कि इधर को जाता है और एक इधर को तो मंदिर तो उधर है यही वाला रास्ता ले लेते हैं देखते हैं कि कहां पहुंचते हैं मंदिर तो लग रहा है पहुंचने ही वाले हैं पर आप ही माचल की खूशुरती देखें वहां दूर मौसम ऐसा है कि बारिश होने वाली है और अगर आप यहां ओगे तो यहां धूप है इस वाल एरिया में अभी यहां पर इन वाले लोगों के लिए संराइज नहीं हुआ है क्योंकि जब उपर आएगा तब वहां पर संराइज होगा और यहां पर देखिए कितना लाजवाब व्यू है यहां से सामने संराइज हो रहा है और यहां पर देखिए और वो जो आपको जहां से संराइज हो रहा है वो वाली पहाड़िया है सुकेत की पहाड़ियां वहां जाओगे तो वह है आपका कटपोल टिपा वहां सामने यह वाला एरिया रास्ते की खूपसूरती देखिए यहां पर कैसे पहाड़ों में रास्ता बना हुआ है और यहां देखिए के नीचे खाई गरी एक स्टेप उधर गए तो गए कैसे बना हुआ है टेंपर कि बना हुआ है कि वहाँ है कि नीचे में छूपसूरती देखिए कि वहाँ है कि वहाँ है कि प्रमपद्ट कि वहाँ है तू जहां हम ये मंदिर में आये हैं ये है सिद बाबाजी का मंदिर यहां पे कुछ गुरु लोग भी रहते हैं जो कि यहां पे मंदिर में शिख बाबागारा करते हैं और जब मैं यहां पे आ रहा था उपर मंदिर के लिए तुम्हें ने रास्ते में बहुत सारे मोर भी देखे हैं मैं उनको कैप्चर तो नहीं कर पाया बट हाँ यहां पे बहुत जादा मोर रहते हैं कि यहां पे बहुत जादा मोर रहते हैं कि यहां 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 जादा मोर रहते हैं झाल झाल तो आप देख सकते हैं कि यहां टॉप से कितना प्यारा व्यू है नीचे बिलास पूसिट्टी का और यहां से आप पूरी बंदला हिल देख सकते हो शुरू चले के एंड तक और वैदर इतना अच्छा है और व्यू इतना सुन्दर लग रहा था कि मनी नहीं कर रहा था यहां से जाने के लिए तो अभी हम चलते हैं लवर पॉइंट पे यहां की वीडियो मैंने पहले भी बनाई है लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और देखिए यहां से भी कितना प्यारा व्यू लगता है मौनिंग में लेसा抑ाओं प्यारा व्यू शच्रिप्शन वाद से अपनाई है व्यू रङे 5ori झाल झाल आपको बहुत अच्छा लगा होगा आपको बहुत अच्छा लगा होगा पॉनिंगा व्यू बहुत जबदस्त है आपको बहुत एंजोई किया होगा ऐसे ही आप हमारी वीडियो को शेयर करते रहें चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल रहने अपना थ्यान रखें टेक केर एंड बाबाई